Ma'am, I promise you, my best men will be on the job.
I have a request. मैं इंडिया से एक ऑफिसर भेजना चाहती हूँ जो इस केस में आपकी मदद करेगा।
I don't think that is necessary.
Don't worry about that. उसके काम करने का तरीका सबसे अलग है। He'll be there by lunch.
तू कौन है?
Merciless assassin. Trained killer.
क्या ये रीमेक भी एक सीरीज होगी? Rambo नाम कहां से आया? क्या फर्क है दोनों Rambo में? हेलो दोस्तों, मैं नितिन आपका स्वागत करता हूं Bollygrad Studioz में। सिल्वेस्टर स्टैलोन की film Rambo ने अपने जमाने में धूम मचा दी थी और ये फिल्म एक सीरीज बनी थी, या ऐसा कहें कि ये एक फ्रेंचाइजी थी और इसके पांच पार्ट रिलीज हुए थे। नाइनटीन एटी टू में फर्स्ट ब्लड आई थी और उसका सेकंड पार्ट नाइनटीन एटी फाइव में आया था। इसके बाद थर्ड पार्ट नाइनटीन एटी एट में रिलीज हुआ जिसका नाम था Rambo थर्ड, और ये पार्ट नाइनटीन एटी फाइव मूवी का सीक्वल था जिसको सिल्वेस्टर स्टैलोन ने डायरेक्ट किया था। इसका फोर्थ और फिफ्थ पार्ट दो हज़ार आठ और दो हज़ार उन्नीस में बनकर कंप्लीट हुआ था। लेकिन अब टाइगर श्रॉफ भी एक Rambo की तरह नजर आएंगे और ओरिजिनल Rambo का रीमेक करेंगे। अब हॉलीवुड पिक्चर का रीमेक और सीक्वल बन सकता है तो हमारे बॉलीवुड वाले तो रीमेक्स के दीवाने हैं, मानो जैसे अपनी कोई स्टोरी ही ना हो इनके पास। खैर, रीमेक्स का ट्रेंड तो एक जमाने से चलता आ रहा है क्योंकि हर इंडस्ट्री किसी ना किसी फिल्म का रीमेक या सीक्वल बनाती है और सक्सेस भी हासिल करती है। तो film Rambo को एक फ्रेंचाइजी की नजर से देखा जा सकता है क्योंकि टाइगर श्रॉफ की फिल्म बागी के भी दो पार्ट्स रिलीज हुए थे और दोनों पार्ट्स हिट लिस्ट में आए थे। अगर Rambo भी एक सीरीज होगी तो इसके भी पांच पार्ट्स आ सकते हैं और सभी पार्ट्स के आने में कम से कम दस साल लग जाएंगे। और हो सकता है जैसे john rambo की एक्टिंग और उनकी फिल्म को हम भूल नहीं पाए हैं, उसी तरह इस फिल्म से टाइगर भी इंडियन सिनेमा में अपनी छाप छोड़ दें और Rambo रीमेक के भी एग्जाम्पल सेट हो जाएं। Rambo Rambo Rambo, ये नाम सुनते सुनते कहीं आप बोर तो नहीं हो गए? अगर हाँ तो चलिए आपको बताते हैं कि Rambo नाम की स्टोरी क्या है, आखिर ये नाम आया कहां से है। यूजुअली Rambo वर्ड का यूज वहां किया जाता है जहां हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वॉयलेंस का यूज किया जाता है, और Rambo उसको बोलते हैं जो किसी की नहीं मानता, सिर्फ अपनी सुनता है और हर वक्त लड़ाई करने को रेडी रहता है और हर वक्त एंग्री और अग्रेसिव रहता है। मोरेल का कहना था कि Rambo नाम चूज करने में वो साउंड ऑफ फोर्स से इंस्पायर हुए थे और Rambo एक एप्पल था जिसका सामना मोरेल के पेंसिल्वेनिया में किया था और इन एप्पल का नाम पीटर गुनारसन Rambo के नाम पर रख दिया गया था और इसी बेस पर Rambo रीमेक बनने जा रहा है।
जिससे उम्मीद है कि ये मूवी भी हिस्ट्री में अपना नाम छोड़ के जाएगी। बात करें अगर दोनों rambo की, तो ये दोनों एक दूसरे से काफी हद तक डिफरेंट हैं, क्योंकि जॉन एक हॉलीवुड स्टार हैं तो वहीं टाइगर एक बॉलीवुड एक्टर है। john rambo ने जब अपनी पहली film rambo की थी तब उनके पास कुछ भी नहीं था, बल्कि इन्होंने काफी सामान गिरवी रख दिया था because इन्हें पैसों की नीड थी। और दूसरी तरफ Tiger Shroff खुद एक सुपरस्टार जैकी श्रॉफ के बेटे हैं और सुपरस्टार के बच्चों को एक्टिंग ना भी आती हो पर फिर भी वाह वाह जरूर मिलती है। लेकिन टाइगर की एक्टिंग और इनकी फिजिक के तो सब दीवाने हैं। इसके अलावा john rambo की film rambo की शूटिंग फॉरेन कंट्री में हुई थी, जबकि इसके रीमेक की शूटिंग इंडिया में ही की जाएगी। इसके बाद बात आती है दोनों की सेक्सी और हॉट फिजिक के बारे में, तो हम आपको बता दें कि ये दोनों एक्ट्रेस जिमिंग फ्रीक हैं और घंटों जिम में एक्सरसाइजेज करते हैं और अपना टाइम स्पेंड करते हैं। इन दोनों की एक्टिंग स्किल्स और मार्शल आर्ट का अगर कंपैरिजन किया जाए तो टाइगर भी जॉन से कम नहीं है, क्योंकि जितना पैशनेट जॉन आज तक हैं उतने ही डेडिकेटेड टाइगर भी रहते हैं, ताकि ऑडियंस इनको और इनकी फिल्मों को ऐसा ही प्यार देते रहें। तो दोस्तों, what do you think, remake Rambo बड़े पर्दे पर कितना कमाल दिखाएगी? हमें कमेंट करके जरूर बताइए और जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कीजिए। To get more fresh updates please click the bell icon now. Thank you.